श्री राधे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Bhakti Bhajan production में स्वागत है। मैं विजेंद्र आज आपके लिए एक और नई कहानी लेके आया हूँ। ये कहानी कल्याण पुस्तक में आई थी। बड़ी ही प्यारी कहानी है कि कभी-कभी समय ऐसा होता है कि हम आज़ाद होते हैं, लेकिन फिर ऐसा हो जाता है कि हम टेक्नोलॉजी के गुलाम हो जाते हैं। हमारी सारी स्वतंत्रता उस टेक्नोलॉजी के पास चली जाती है। आइए वो कहानी मैं सुनाता हूँ। कहानी का शीर्षक दिया है, Free Kuch nahi hota, मुफ्त कुछ नहीं होता, हर एक चीज़ के पैसे लगते हैं। कहते हैं जब कोई चीज़ मुफ्त में मिल रही हो तो समझ लेना आपको अपनी आज़ादी देकर, स्वतंत्रता देकर इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। डेसमंड टूटू ने एक बार कहा था, जब मिशनरी अफ्रीका आए तो उनके पास क्या था? सिर्फ एक बाइबल थी और हमारे पास ज़मीन थी। उन्होंने कहा, हम तुम्हारे लिए प्रार्थना करने आए हैं। हमने आंखें बंद कर ली और जब खोली तो क्या हुआ? हमारे हाथ में बाइबल थी और उनके पास ज़मीन, सारी ज़मीन ले ली और बाइबल पकड़ा दी। देखिए ऐसा करते हैं, जबकि जो कितने प्यारे ईसा मसीह, उन्होंने कभी ऐसा नहीं किया, लेकिन आजकल के लोग ऐसा ही कर रहे हैं। फिर कहा, इसी तरह जब सोशल नेटवर्किंग साइट्स आई तो उनके पास फेसबुक और व्हाट्सएप थे और हमारे पास स्वतंत्रता थी, निजता थी, आज़ादी थी। और उन्होंने क्या कहा कि व्हाट्सएप डाल लो, ये फ्री है, मुफ्त है, फेसबुक डाल लो, ये फ्री है, मुफ्त है। और हमने आंखें बंद कर ली और जब खोली तो हमारे पास क्या था? हमारे फ़ोन में व्हाट्सएप था, फेसबुक थी, और उनके पास क्या था? हमारी स्वतंत्रता और सारी निजी जानकारियाँ उनके पास चली गई। जब भी कोई चीज़ मुफ्त होती है तो उसकी बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ती है। हमें अपनी स्वतंत्रता देकर, अपनी निजी जानकारी देकर कीमत चुकानी पड़ती है। ज्ञान से शब्द समझ में आते हैं, लेकिन अनुभव से अर्थ। तो देखिए आज के समय ऐसा ही हो रहा है। हम और आप अगर थोड़ा सा भी सोच विचार के चलें तो सबको लगेगा कि ये किया जा रहा है और ये बातें सत्य हैं, कोई झूठ नहीं है। क्यों? क्योंकि ये बातें हो रही हैं।
तो है तो छोटी सी कहानी, एक छोटा सा तरीका समझाने का, लेकिन बड़ी ही गहरी बातें हैं जो मुझे अच्छी लगी। बोध अंक जो कल्याण पुस्तक का आया उसमें ये कहानी आई और मैं आप तक लेके आया। आगे भी कुछ कहानियाँ, कथा, किस्से, प्रसंग आप तक लाता रहूँगा। अगर आपको ये प्रसंग पसंद आते हैं तो आप इन्हें लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको हमारे आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। श्री राधे।